हेलो एवरीवन, आप लोग के अपने चैनल Payal cooking में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत ही स्वादिष्ट पोहा की recipe लेके आई हूँ और ये पोहा बिल्कुल ही खिले खिले बनते हैं। एक बार पूरी recipe ज़रूर देखें और ट्राई ज़रूर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। इसको बनाने के लिए हम पोहा ले लिए और इसको अच्छे से धो लेंगे क्योंकि इसके ऊपर जो गंदगी रहती है वो पानी से एक दो बार धो लेंगे अच्छे से। उसके बाद इसमें हम नमक स्वाद अनुसार ऐड करेंगे, एक चम्मच चीनी ऐड करेंगे। चीनी ज़रूर डालें, चीनी से बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है। और हल्दी पाउडर डाल के इसको ढक के पाँच मिनट के लिए रख सकते हैं। पाँच मिनट इसको रख दिए हैं, उसके पोहा हम रख दिए हैं पाँच मिनट। पोहा रेस्ट कर रहा है तब तक मूंगफली तल लेते हैं थोड़ा सा तेल डाल के। और और इसमें अगर आप तेल मतलब नहीं खाना चाहते हैं ना तो ऐसे ही मूंगफली को धीमी गैस पे सेंक लें। और मूंगफली हमारा तल गया है। उसके बाद इसी तेल में थोड़ा सा एक चम्मच के करीब तेल है, उसमें थोड़ा चुटकी भर जीरा डाल देंगे और जीरा को चटक जाने देंगे और फिर इसमें हम पोहा डाल देंगे। इस स्टेप पे अगर आप मतलब मतलब बड़ों के लिए बना रहे थे हरी मिर्ची डाल सकते हैं या कढ़ी पत्ता डाल सकते हैं। और नहीं, कढ़ी पत्ता अगर आपके पास है तो ज़रूर ही डालें, हरी मिर्ची डालें या नहीं डालें। आज मेरे पास नहीं था तो हमने डाला। ऊपर से थोड़ा थोड़ा पानी का छींटा मार दें और क्योंकि मतलब पोहा सॉफ्ट बन जाएंगे और बिल्कुल ही खिले खिले बनेंगे। आप ट्राई ज़रूर करें। आप इसको बच्चे के लंच बॉक्स में बना सकते हैं, ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। सच में इस तरीक़ा से आप बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट पोहा बन के रेडी होगी और पाँच मिनट में रेडी हो जाएगी। बहुत ही जल्दी बन जाता है। कभी भी आप ब्रेकफास्ट में बना सकती हैं। और इसको ये सारे मूंग मतलब वो जो मूंगफली को दाना को तल के रखी थी और प्याज को छोटे छोटे टुकड़ों में काट के इसमें ऐड कर लें, क्योंकि पोहा में प्याज बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप नहीं खाते हैं तो इस पर स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सबको मिक्स कर लेंगे, नींबू का रस डाल देंगे और बस गर्मा गर्म पोहा सर्व करेंगे। सच में फ्रेंड, मेरे तरीक़ा से एक बार ज़रूर आप ट्राई करें। सच में बहुत ही अच्छी पोहा देख रहे हैं आप, कितना खिले जैसे लग रहा है कि मतलब इसको भिगा के बनाएं, इन्हें ऊपर से अपने मनपसंद नमकीन डाल के इसको सर्व करें। बहुत ही खिला खिला गर्मा गर्म पोहा तैयार है। आप सुबह इसको ट्राई ज़रूर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो।